नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको जानकारी देने वाला हूं एक ऐसी जिस जानकारी के जरिए आप पूरे यूरोप की सीवी फ्री में बना सकते हैं। जी हाँ, आपको ना मुझे एक रुपए देने की जरूरत है दोस्तों, ना ही किसी और यूट्यूबर को एक रुपए देने की जरूरत है। आपको बस इस वेबसाइट पे आना है दोस्तों। आप इस वेबसाइट पे आने के बाद जो है दोस्तों अपना Europass Cv और Cover letter फ्री में बना लेना है। आप देख सकते हैं मेरे पीछे स्क्रीन पे सारी की सारी जानकारी आपको आज के इस वीडियो में देने वाला हूं दोस्तों। इसी वेबसाइट पे आपको जो है अपनी डिटेल्स डालनी है दोस्तों, और डिटेल्स डालने के बाद फ्री में सीवी डाउनलोड करके जॉब के लिए अप्लाई करना है दोस्तों। मैं आपको बता दूं, सीवी Cover letter फ्री में बनाया जा सकता है, ये बहुत बार मैं ऑलरेडी बता चुका हूं, लेकिन आप लोग जो है पूरी वीडियो देखते ही नहीं है। वीडियो को पूरा देखो, इतना मुश्किल है नहीं दोस्तों। मैं देख सकते हो मोबाइल फोन में आपको ये तरीका बता रहा हूं, यानी कि अगर मैं मोबाइल फोन में कर सकता हूं दोस्तों तो आप भी मोबाइल फोन में अपना सीवी Cover letter बना सकते हैं। आप भी अपने मोबाइल को ओपन कीजिए, इस वेबसाइट पे जाइए और इस वेबसाइट पे जाने के बाद जो है दोस्तों अपना सीवी और Cover letter बना लीजिए सही डिटेल्स डालने के बाद। तरीका बहुत ही आसान होने वाला है दोस्तों। अगर यही तरीका किसी और से करवाइएगा दोस्तों तो लोग पांच पांच छह छह दस दस हजार रुपए लेते हैं सीवी बनाने के। जी हाँ, प्रोफेशनल राइटिंग के लिए अगर आप अलग अलग वेबसाइट्स पे जाओगे तो कोई आपको दो हजार रुपए मांगेगा, कोई चार हजार रुपए मांगेगा, कोई छह हजार रुपए मांगेगा। लेकिन यही सर्विसेज अगर आप हमसे लेते हैं तो हम बहुत कम दाम में बनाते हैं दोस्तों, और हम तो आपको तरीका भी बताते हैं कि फ्री सीवी कैसे बनाना है। तो भैया फिर से आपको फ्री सीवी और Cover letter बनाने का तरीका बताने वाला हूं, एंड तक बने रहिएगा। आप देख सकते हैं इस वक्त मैं आपको Europass Cv की वेबसाइट पे लेकर आ चुका हूं दोस्तों। इस वेबसाइट का नाम है Europa.eu, ठीक है। यहां पर आने के बाद आप देख सकते हैं लिखा हुआ है create your free Europass profile. इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। ये जो पीला बार दिख रहा है ना दोस्तों, इस पे क्लिक करना है हमें। क्लिक करते ही यहां पर हमारे पास एक ऑप्शन आ जाएगा। यहां पर आप देख सकते हैं इस ऑप्शन में हमसे बोला जा रहा है रजिस्टर करो, लॉगिन करो या फिर कंटिन्यू एज अ गेस्ट कर लो, ठीक है। अगर आप एज अ गेस्ट कंटिन्यू करोगे दोस्तों तो इसमें जो आपको लॉगिन वगैरह के झंझट से होकर के नहीं गुजरना पड़ेगा, आप आराम से अपना सीवी बना सकते हो। लेकिन ध्यान इतना आपको रखना है कि जब भी आप ये सीवी बना रहे हो तो आपको सेव कर लेना है जरूर दोस्तों। सेव नहीं करोगे तो वो पूरा का पूरा जो है डिलीट हो जाएगा दोस्तों, सारे के सारा प्रोग्रेस जो है लॉस्ट हो जाएगा, क्योंकि आप एक गेस्ट की तरह बना रहे हो, आपका अकाउंट क्रिएटेड नहीं है यहाँ पर। तो मैं आपको बता दूं दोस्तों, आपको कंटिन्यू एज अ गेस्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद जो है यहाँ पर देख सकते हैं लिखा हुआ है वेलकम टू यूरोपास। यहाँ पर चार ऑप्शंस आपको देखने के लिए मिलते हैं। अपलोड माई Europass Cv, इस पे अपलोड करके जो है आप अपने सीवी, सीवी में चेंजेस वगैरह कर सकते हो। Start from your profile, select from my library. Library जो इसी की लाइब्रेरी होती है दोस्तों, यूरोपास में जब आप सीवी बनाते हो तो आप वहां पर अपनी सीवी को लाइब्रेरी में सेव कर सकते हो, ताकि वहां से आप सिलेक्ट करके कभी भी उसमें चेंजेस कर सको। और चौथा ऑप्शन जो है दोस्तों क्रिएट माई प्रोफाइल। तो हमें क्रिएट माई प्रोफाइल वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे हम इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे दोस्तों, आप देख सकते हो हमारे सामने जो है चार ऑप्शन आएंगे, personal information, work experience, education and training, personal skills. तो ये चीजें मैं यहां नहीं भरने बताऊंगा आपको, ये चीजें मैं आपको आगे करके दिखाऊंगा। लेकिन यहां पर जो है आगे जाने के लिए हमें कम से कम अपना नाम डालना पड़ेगा यहां पर, ठीक है। तो फर्स्ट नेम हम डाल लेंगे, मैं आपको फर्स्ट नेम डाल करके दिखाता हूं। सौरभ टाइप कर लेता हूं दोस्तों, यहां पर मैं सौरभ डाल लिया है और लास्ट नेम में मैं आनंद डाल लेता हूं, ठीक है।
फर्स्ट नेम और लास्ट नेम मैंने डाल लिया है दोस्तों। अब यहाँ पर आप देख सकते हो, इसके बाद जो है बाकी चीजें हम नहीं भरेंगे, सीधा हम आएंगे नीचे। यहाँ पर एक ऑप्शन देख रहे हो नेक्स्ट के बगल में स्किप ऑल स्टेप्स वाला ऑप्शन, ठीक है, इस वाले ऑप्शन पे हमें क्लिक कर लेना है। जैसे ही हम स्किप ऑल स्टेप्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से कंफर्म किया जाएगा कि क्या आप एक्चुअली में स्किप करना चाहते हैं, तो आपको स्किप पे क्लिक करना है। स्किप पे जैसे ही आप क्लिक करोगे लीव का ऑप्शन आएगा, लीव कर देंगे दोस्तों। यहां अब आप देख सकते हैं कि हमारी जो है प्रोफाइल क्रिएट हो चुकी है। इस प्रोफाइल में जो है अब हमें डिटेल्स डालनी है। आप देख सकते हो मेरे नाम की प्रोफाइल क्रिएट हो चुकी है दोस्तों, सौरभ आनंद। इसमें हम अपना पिक्चर लगा सकते हैं सीवी बनाने के लिए। उसके बाद नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ वर्क experience डाल सकते हैं दोस्तों, जितने भी वर्क experience है एक दो चार पाँच छः, जितने भी वर्क experience है तो वो डाल सकते हैं। इसके बाद एजुकेशन एंड ट्रेनिंग के बारे में बता सकते हैं दोस्तों कि आप कहाँ पढ़े हैं, कितनी ट्रेनिंग ली है, क्या इंटर्नशिप वगैरह की है, वो सारी की सारी जानकारी आप यहाँ दे सकते हैं। लैंग्वेज स्किल्स क्या है वो भी जानकारी दे सकते हैं, डिजिटल स्किल्स क्या है वो भी जानकारी दे सकते हैं। और यहाँ पर ऐड न्यू सेक्शन का एक ऑप्शन है दोस्तों, जिसपे आप क्लिक करके अपने लिए एक नया सेक्शन क्रिएट कर सकते हैं। हॉबीज वगैरह का, स्किल्स वगैरह का सेक्शन क्रिएट कर सकते हैं। पासपोर्ट इंफॉर्मेशन अगर आपको डालनी है तो वो सेक्शन क्रिएट कर सकते हैं। ड्राइविंग लाइसेंस के ऑप्शन आपको डालने हैं दोस्तों तो वो क्रिएट कर सकते हैं। सारी की सारी जानकारी क्रिएट करने के लिए आपको जो है सेक्शन क्रिएट करना पड़ेगा। मैं आपको अभी एग्जाम्पल के तौर पर दिखा देता हूँ। यहाँ जो आप देख सकते हैं ऊपर सौरभ आनंद वाला नाम है, उसके बगल में आपको एडिट का ऑप्शन देखने को मिलेगा दोस्तों। इस एडिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आप देख सकते हैं नाम, लास्ट नेम डाला हुआ है, ठीक है। अबाउट मी में जो है आपको यहाँ पर अपना समरी डाल देना है, ऑब्जेक्टिव डाल देना है, जो भी आप डाल डालना चाहते हो दोस्तों यहाँ डाल सकते हो। जैसे आई वांट टू वर्क, यहाँ पर मैं डाल लेता हूँ दोस्तों। थोड़ा सा मोबाइल फ़ोन में दिक्कत तो आती ही है, ठीक है, तो वही दिक्कत आ रही है और कुछ नहीं। मैं जूम कर रहा हूँ तो ये कुछ ज़्यादा ही जूम हो जा रहा है। खैर यहाँ पर मैं डिलीट कर देता हूँ इसको। ये मैंने इसको पूरा डिलीट किया। यहाँ लिख देते हैं I want to work in a company. Just for example मैं दिखा रहा हूँ, ऐसा नहीं लिखते हैं, इससे भी बहुत ज़्यादा चीज़ें लिखते हैं, अच्छी चीज़ें लिखते हैं, ठीक है। मैं बस एग्जाम्पल के तौर पे दिखा रहा हूँ दोस्तों। ये चीज़ मैंने यहाँ पर डाल दी है। डालने के बाद नीचे डेट ऑफ बर्थ का ऑप्शन आता है। डेट ऑफ बर्थ वहाँ पर हम डाल सकते हैं अपना जो भी है। यहाँ मेन्यू आ जाता है, ड्रॉप डाउन मेन्यू आ जाता है, इसमें आप सिलेक्ट कर सकते हैं मंथ, डेट और ईयर, ठीक है। तो ये मैंने अपना सिलेक्ट कर लिया दोस्तों। यहाँ जेंडर का ऑप्शन आता है, जेंडर सिलेक्ट कर लेंगे। नेशनैलिटी का ऑप्शन आता है, तो यहाँ पर आपको टाइप करना पड़ेगा इंडिया। जैसे ही आप I N D type करोगे दोस्तों आपके सामने जो है रिजल्ट्स आ जाएंगे। मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ देखिए इंडियन का रिजल्ट आ चुका है, इंडियन डाल दिया मैंने। कॉन्टैक्ट में ईमेल एड्रेस आपको डालना होता है, कुछ भी मैं अभी डाल देता हूँ, जीमेल डॉट कॉम यहाँ पर हो गया ये, ठीक है। इसके बाद नीचे फ़ोन नंबर वाले ऑप्शन में आपको जो है सिलेक्ट का ऑप्शन मिल रहा है। अब यहाँ पर चार ऑप्शंस होते हैं, आप सिलेक्ट कर सकते हो, होम नंबर डाल रहे हो, वर्क नंबर डाल रहे हो, मोबाइल नंबर डाल रहे हो, अदर डाल रहे हो। तो अगर घर का नंबर डाल रहे हो तो होम पे करके यहाँ पर जो आपको कंट्री कोड डालना होता है। यहाँ पर जैसे अब मैं नाइन वन डालूंगा, ठीक है, नाइन वन डालूंगा तो नाइन वन डालने के बाद आप देख सकते हो इंडिया का ऑप्शन आ गया इसमें।
+91 डालने के बाद यहाँ पर हमको नंबर डालना होता है, तो नंबर डाल लेंगे, जो भी नंबर है हमारा वो डाल लेंगे दोस्तों, ताकि किसी भी टाइप से कोई दिक्कत ना हो। सोशल मीडिया अगर आप ऐड करना चाहते हो तो वो ऐड कर सकते हो, फेसबुक की लिंक लगा सकते हो, Twitter, Instagram, LinkedIn, YouTube, Pinterest, Tumblr, इन सब की लिंक आप लगा सकते हो। अदरवाइज आप चाहे तो इसे स्किप भी कर सकते हो, ठीक है, ऑप्शनल है ये, ठीक है। उसके बाद इंस्टेंट मैसेजिंग में आप स्काइप अपना ऐड कर सकते हो, WhatsApp Messenger, WeChat, Line, Viber, other, ये सारे ऐड कर सकते हो। मोस्टली लोग जो है WhatsApp मैसेंजर ऐड करवाते हैं, तो WhatsApp मैसेंजर ऐड कर सकते हो दोस्तों। इस पर आप WhatsApp मैसेंजर वाले ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ पर जो है डाल सकते हो, ठीक है, लिंक वगैरह डाल सकते हो या फिर अपना नंबर डाल सकते हो, जो भी आप चाहो वो डाल सकते हो, ठीक है। उसके बाद वेबसाइट अगर आपकी कोई है तो वेबसाइट डाल लीजिए। एड्रेस आपको डालना है तो यहाँ पर आप सिलेक्ट कर सकते हैं। होम एड्रेस डालना है तो होम एड्रेस में आपको लाइन वन में अपना नियर बाई एड्रेस डालना है। शुरुआत करेंगे छोटी जगह से, मतलब अपने फ्लैट, गली, मोहल्ले से, उसके बाद सिटी डालेंगे, डिस्ट्रिक्ट डालेंगे, जो भी डालेंगे सारी की सारी जानकारी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। पोस्टल कोड, कंट्री वगैरह डालना है आपको, कंट्री यहाँ पर जरूर डाल लीजिएगा दोस्तों। अगर आप नहीं डालेंगे तो ये खाली नहीं रह सकता है, आपका जो है सीवी बन के तैयार नहीं होगा। यहाँ पर कंट्री में मैंने इंडिया डाल दिया है दोस्तों, ठीक है। अब आप चाहें तो इससे एक्स्ट्रा एड्रेसेस भी ऐड कर सकते हैं। परमानेंट एड्रेस आपका अलग है, करंट एड्रेस आपका अलग है, तो वो एड्रेसेस भी आप डाल सकते हैं। आपका वर्क एड्रेस अलग है। उसी तरीके से फोन नंबर भी आप एक से ज़्यादा डाल सकते हैं, ईमेल भी आप एक से ज़्यादा डाल सकते हैं दोस्तों। ये ऑप्शन आपके पास होता है। तो इसको यहाँ पर मैं सेव कर लूंगा। सेव करते हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर्सनल इन्फॉर्मेशन मेरी सारी की सारी आ चुकी है दोस्तों। उसके बाद वर्क experience का जो ऑप्शन होता है, ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं ऐड वर्क experience पे क्लिक करेंगे हम, ठीक है। जैसे ही हम ऐड experience पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है ऑक्यूपेशन और पोजीशन हेल्ड। यहां पर आपको डालना होता है अपना जॉब टाइटल कि भैया कौन सी पोजीशन पे थे आप, शेफ थे, कुक थे, क्या थे, ठीक है। फिर किसके अंडर आपने काम किया, एम्प्लॉयर का नाम डालना होता है। यहां पर आपको कंपनी का नाम डालना होगा कि भाई रिलायंस होटल के अंडर में था या फिर हयात होटल के अंडर में था, जहां भी थे वहां पर आपको डालना होगा, ठीक है। सिटी कहां पर थे, कौन से सिटी में काम करते थे, बाहर की कोई सिटी थी, इंडिया की कोई सिटी थी, जो भी थी उस हिसाब से आपको डालना होगा। कंट्री डालनी होगी, डेट दिया जा रहा है दोस्तों यहाँ से, डेट कब से कब तक आप थे वहां पर। उसके बाद आपने वहां पर क्या किया था, मेन एक्टिविटीज एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज में आपको डालना होता है कि आपने काम क्या किया था, आप शेफ के तौर पर क्या करते थे, आप किचन संभालते थे, किचन के मेन्यू सेलेक्ट करते थे, ठीक है, खाना बनाते थे, कौन सी क्विजीन बनाते थे, वो सारी की सारी जानकारी जो आपको यहाँ डालनी होगी, ठीक है। इस तरीके से आप अपना वर्क experience ऐड करोगे। मैं आप करके नहीं दिखाऊंगा क्योंकि ऑब्वियसली बहुत ज्यादा टाइम चला जाता है दोस्तों। आपको जो है खुद से टाइम निकाल करके अपने लिए करना होगा। मैं आपको जानकारी देता रहूंगा, बस जानकारी लेते रहिए और अपने लिए अच्छा सीवी बना लीजिए फ्री में, ठीक है। किसी को एक रुपए देने की जरूरत नहीं है दोस्तों, यहां तक कि मुझे मत दो, मैं तो अपने पेट पे लात मार रहा हूं, अपने पेट पे लात मार रहा हूं दोस्तों आपको बताने के लिए। अब ये भी नहीं करोगे तो क्या करोगे, जल्दी से सीवी बनाना सीख लो और जल्दी से जल्दी जो है अप्लाई करना चालू कर दो। सीवी बना करके जॉब्स अप्लाई करोगे तभी मिलेगा वीजा, ऐसा नहीं मिलेगा वीजा। हमसे मांगोगे तो हम नहीं देंगे और कोई एजेंसी वाला भी नहीं देगा बिना पैसे लिए, ठीक है। अगर खुद से वीजा चाहिए तो खुद से जॉब अप्लाई कीजिए, यही एकमात्र तरीका है दोस्तों। नीचे आते हैं, नीचे आने के बाद यहां पर आपको एजुकेशन एंड ट्रेनिंग का ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा, इस पर आप क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं टाइप ऑफ क्वालिफिकेशन अवॉर्डेड, आपने क्या पढ़ाई की है या फिर आपके जो है डिग्री क्या है, वो डिग्री आपको यहां डालनी है। जैसे टेंथ की है तो यहां पर लिखेंगे सेकेंडरी एजुकेशन, ठीक है, ट्वेल्थ की है तो हायर सेकेंडरी एजुकेशन, ठीक है, बीए की है तो बैचलर ऑफ आर्ट्स, ठीक है, वो सब लिखेंगे यहाँ पर, कहाँ से की है, यूनिवर्सिटी का नाम लिखेंगे, बोर्ड का नाम लिखेंगे, जैसे सीबीएसई बोर्ड, स्कूल का नाम लिख सकते हैं, जो भी लिखना चाहते हैं वो लिख सकते हैं आप। वेबसाइट है स्कूल का तो वो डाल सकते हैं, कौन सी सिटी में है वो डाल सकते हैं, कौन सी कंट्री का स्कूल है वो डाल सकते हैं, कब से कब तक पढ़ाई की है, 2008 से 2010, 2009 से 2015, जो भी है वो आप डाल सकते हैं। उसके बाद आप चाहे तो मार्क्स वगैरह भी डाल सकते हैं, मोर डिटेल्स पे क्लिक करके यहाँ पर आप फील्ड ऑफ स्टडी डाल सकते हैं, जैसे साइंस से किसी ने ट्वेल्थ की है तो साइंस डाल दीजिए, फाइनल ग्रेड क्या थे, थीसिस वगैरह क्या थी, ठीक है, मेन सब्जेक्ट में क्या क्या पढ़ाई की थी वगैरह वगैरह भी आपके पास ऑप्शंस होते हैं। अगर आप ये डालना चाहते हो तो डाल सकते हैं, अदरवाइज आप सिंपली उसमें अपना टाइटल और स्कूल का नाम डाल करके कब से कब तक आपने की है वो डाल करके छोड़ सकते हैं, ठीक है। एजुकेशन बता दी, वर्क experience बता दिया दोस्तों। नीचे आते हैं लैंग्वेज स्किल्स वाले ऑप्शन पे, यहां पर ऐड लैंग्वेज का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद मदर लैंग्वेज का ऑप्शन आता है दोस्तों, मदर लैंग्वेज वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आप जानकारी डाल सकते हैं, जैसे आपकी मदर लैंग्वेज हिंदी है, पंजाबी है, जो भी है डाल दीजिए। यहाँ पर मैंने हिंदी डाल दी है यहाँ पर जैसे, ठीक है। अब हिंदी डालने के बाद ये सेट हो चुका है, हिंदी लिख गया, ठीक है। अब यहाँ उसके बाद नीचे आता है दोस्तों ऐड अनदर मदर टंग। अगर आपको अदर आ, मतलब दूसरा मदर टंग यूज करना है, आ, डालना है तो वो भी आप डाल सकते हो, अदरवाइज आप नीचे अदर लैंग्वेज में सिलेक्ट कर सकते हो इंग्लिश। जैसे अब मैंने यहाँ पर इंग्लिश डाल दी, ठीक है, अदर लैंग्वेज में आपको इंग्लिश आती है तो इंग्लिश डाल देते हैं। अब यहाँ पर आपसे लेवल्स पूछा जाएगा, अंडरस्टैंडिंग का लेवल क्या है, रीडिंग कितनी कर लेते हो, स्पीकिंग कितनी कर लेते हो, आपका स्पोकन प्रोडक्शन कितना है, राइटिंग कितनी कर लेते हो, ये सारी की सारी जानकारी आपको डालनी है। A one, A two, B one, B two, ये सारी जानकारी आपको यहाँ से ऐसे सिलेक्ट कर लेनी है और यही सिलेक्ट, सिलेक्शन जो है दोस्तों आपको वहां पर बताई जाएगी CV में आपके, ठीक है। उसके बाद सेव कर लेंगे। अगर कोई सर्टिफिकेट और डिप्लोमा मिला है तो वो भी आप ऐड कर सकते हो लैंग्वेज वाले सेक्शन में, जैसे आईएल्ट्स वगैरह अगर आपने क्लियर किया है तो वो भी ऐड कर सकते हो, ठीक है। डिजिटल स्किल्स में भी आप डिजिटल स्किल्स ऐड कर सकते हो, यहाँ पर ऐड डिजिटल स्किल्स वाला ऑप्शन आता है, इस पर क्लिक करके यहाँ पर सर्च बार आ रहा है तो यहाँ पर एमएस ऑफिस लिख देते हैं हम, जैसे एमएस ऑफिस करके ऐड कर दिया, ऐड हो गया। और यहाँ पर कुछ ऑप्शन भी आ जाते हैं, देख सकते हैं आप, ऑप्शन आ चुके हैं, इसको ड्रैग कर सकते हैं हम यहाँ से, ये ड्रैग करके ये ऊपर ले जा करके मैं छोड़ देता हूँ। ये थोड़ा फ़ोन में दिक्कत आ रही है, लेकिन अगर आप लैपटॉप में करोगे या फिर फ़ोन में अच्छे से करोगे, लैंडस्केप मोड पे नहीं करोगे तो आपको दिक्कत नहीं आएगी। ये ड्रैग करके ऊपर जा सकता है, ठीक है, और आपका सिलेक्ट हो सकता है ये ऑप्शन। खैर यहाँ नहीं हो रहा है ये, इसको हम बाद में करेंगे, ठीक है, बाद में, या फिर आप अपने फ़ोन में कर सकते हो। अगर आप इस तरीके से करोगे फ़ोन में यूज़ तो वो आसानी से हो जाता है। ये लैंडस्केप मोड में थोड़ी सी दिक्कत आ रही है, ठीक है। तो इस तरीके से आप जो है अपना डिजिटल स्किल्स भी सिलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद नीचे ऐड न्यू सेक्शन में मैं आपको बता देता हूं कौन कौन से सेक्शन आ सकते हैं। Communication and interpersonal skills, conference and seminars, creative words sorry works, driving licence, hobbies and interest, honours और अवार्ड्स, जो भी चीज़ें आपको मिली है, प्रोजेक्ट्स वगैरह जो भी आपने किए हैं, रिकमेंडेशन वगैरह जो भी है आपका, वो सब आप डाल सकते हो अलग सेक्शन बना करके। जब आपका सब कुछ डल जाएगा दोस्तों, जब आपका CV तैयार हो जाएगा आपके हिसाब से, आपको कुछ नहीं करना है। यहाँ पर ऊपर आप देख सकते हो मी वाला एक ऑप्शन है, मी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, ठीक है। मी वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है, यहाँ पर आप देख सकते हो क्रिएट अ CV लिखा हुआ है। क्रिएट अ CV वाला ऑप्शन पे जाकर के यहाँ पर स्टार्ट फ्रॉम योर प्रोफाइल का ऑप्शन आता है, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर ऊपर जो है आपको एक सिलेक्शन का ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ पर हमें लिखना है सिलेक्ट इंटायर प्रोफाइल लिखा हुआ है, जो उस पर क्लिक करना है। क्लिक कर लिया।
सारी प्रोफाइल जो हमारी क्लिक हो गई। उसके बाद नो थैंक्स पे क्लिक करके आगे बढ़ेंगे। यहाँ पर हमारे पास चार फॉर्मेट देखने के लिए मिलेंगे दोस्तों। ये यूरोपास के चार फॉर्मेट है, इन चारों फॉर्मेट को आप यूज कर सकते हो। जैसे ये तीसरा फॉर्मेट मैंने यूज कर लिया। कलर आपके पास जो है ये छह कलर होते हैं दोस्तों, ये छह कलर में से कोई भी आप कलर यूज कर सकते हो। बाकी सारी चीज़ें भी आप ऐड कर सकते हो। ये ऐड होने के बाद जो है इस तरीके से जो कुछ सीवी हमारा दिखेगा, देख सकते हो। अभी मैंने कुछ डाला ही नहीं है तो ऑब्वियसली ये खाली दिखेगा, छोटा सा सीवी दिखेगा, इतना सा पिद्दू सा, देख सकते हो। ये पिद्दू सा सीवी जो है हमारा तैयार हो चुका है। लेकिन अगर इसमें आप अपनी सारी जानकारी डाल दोगे दोस्तों तो सब कुछ दिखेगा आपको, सब कुछ दिखेगा, आपकी सीवी तैयार हो जाएगी बनके बहुत आसानी से, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो choose a name for your CV, जो भी आपका नाम है वो आप डाल लीजिए। नाम डालने के बाद जो है आपको डाउनलोड वाला ऑप्शन देखने को मिलेगा। डाउनलोड पर जैसे ही क्लिक करोगे ये सीवी आपका डाउनलोड हो चुका है, देख लीजिए। ये देखिए ये सीवी जो है डाउनलोड हो चुका है। खैर अभी तो मैंने बस थोड़ी सी जानकारी दी थी, तो ये थोड़ी सी जानकारी की वजह से थोड़ी सी डिटेल्स ही आई है इसमें। लेकिन अगर आप इसमें सारी जानकारी भरते हो दोस्तों तो ये सीवी आपका दो तीन चार पेजेस का भी बन सकता है। लेकिन मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा कि दो से ढाई पेजेस का रखिएगा, इससे ज़्यादा मत रखिएगा, वरना एम्प्लॉयर परेशान हो जाता है, वो देखता भी नहीं है, ध्यान भी नहीं देता है, ठीक है। तो ये सीवी बनाने का तरीका मैंने आपको बता दिया है दोस्तों। इस तरीके से आप अपना सीवी बना सकते हैं। यहीं पर एक ऑप्शन होता है सीवी के बाद Cover letter बनाने का। देखिए क्रिएट अ Cover letter लिखा हुआ है, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करके जो यहाँ पर लिखा हुआ है import Europass cover letter, select from my library, create new cover letter. तो हमें क्रिएट न्यू Cover letter वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो जिस भी नाम से हम जो है अपना सीवी बनाएंगे उसी नाम से जो है यहाँ पर Cover letter तैयार होगा। देखिए यहाँ पर जो है जानकारी भरी हुई है, मेरा एड्रेस वगैरह भी भरा रहेगा अगर मैं डालूंगा तो, ठीक है। यहाँ पर मेरा ईमेल भी भरा हुआ है, यहाँ पर अपना फोन नंबर वगैरह डाल करके आप आगे बढ़ सकते हैं, सेव कर लेंगे। और ऑर्गेनाइजेशन की डिटेल अगर आपको पता है तो डाल लीजिए, नहीं पता है तो इसको कैंसिल कर लीजिए दोस्तों। उसके बाद यहाँ पर city, date and subject, date और सिटी मत डालिएगा। अगर आप बार बार यूज करने वाले अपने Cover letter को तो सिर्फ सब्जेक्ट डाल लीजिए दोस्तों। सब्जेक्ट डालने के बाद आगे बढ़ सकते हैं। उसके बाद कंटेंट में यहाँ पर आपको जो है अपना Cover letter तैयार करना होता है। सारी चीज़ें लिखनी होती है कि मैं इतना काम कर चुका हूँ, मैं आपकी कंपनी में इसीलिए आना चाहता हूँ, मैं आपके कंपनी के लिए बढ़िया साबित हो जाऊँगा, I am a suitable candidate for your company वगैरह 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 चीज़ें जो है आपको एक डेढ़ दो तीन पैराग्राफ की जो है लिखनी होती है। उसके बाद सेव करके डाउनलोड करनी होती है दोस्तों। बहुत आसानी से आप Cover letter भी डाउनलोड कर सकते हैं यहीं से, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों आप अपना सीवी और Cover letter बना सकते हैं। यहाँ पर आपको फोटो लगाना नहीं बताया मैंने, मैं आपको बता दूं, फोटो पे क्लिक करोगे ना तो यहाँ पर सिलेक्ट फाइल का ऑप्शन आता है, गैलरी खुल जाएगी आपके सामने, वहां से आप अपना जो है फोटो सिलेक्ट कर सकते हो और क्रॉप वगैरह करके जो है लगा सकते हो बहुत आसानी से। तो इस तरीके से आप अपना CV Cover letter बना सकते हो यूरोपास फॉर्मेट का दोस्तों, फ्री में, ठीक है। किसी को पाँच छः दस हजार रुपए देने की जरूरत नहीं है, हमें भी देने की जरूरत नहीं है। मैं बार बार बोलता आ रहा हूं, अपने लिए जो है थोड़ा सा टाइम निकालिए, अपने लिए जो है थोड़ी सी मेहनत कीजिए दोस्तों और अपना CV Cover letter जो है फ्री में बना लीजिए। आई होप कि आपको जो है आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अगर पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर लीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा दोस्तों। साथ ही एक बार फिर से बता दूं, खुद से नहीं बना पा रहे हो तो, तो फिर हम हैं, फिर तो मैं बोलूंगा कि मेरे पास आ जाओ, नीचे दिए गए नंबर पे एक बार कांटेक्ट जरूर कर लेना, हमसे बनवा लो CV Cover letter, बहुत बढ़िया बना करके देंगे, ठीक है। ग्रामर भी आपकी सही रहेगी ग्रामेटिकली, ठीक है, फॉर्मेट भी सही रहेगा, सब कुछ सही रहेगा, ठीक है, बाकियों से बहुत अच्छा बना के देंगे। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।